20 अक्टूबर 2006 दिल्ली के हरिनगर पुलिस स्टेशन पर सुबह करीब सात बजे एक कॉल आती है। फोन करने वाला व्यक्ति पुलिस को बताता है कि उसने तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन के सामने एक लाश फेंकी है। ये सुनकर पुलिस स्टेशन पर मौजूद सभी लोग चौंक जाते हैं। सभी को लगता है कि किसी ने उनके साथ मजाक किया है, लेकिन स्टेशन पर मौजूद इंस्पेक्टर बालकृष्ण ये चेक करने के लिए हेड कांस्टेबल को वहां पर भेजते हैं। कांस्टेबल वहां जाकर देखते हैं तो तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन के सामने एक बांस से बनी टोकरी रखी हुई है और उसको प्लास्टिक और न्यूज़पेपर की मदद से अच्छे से पैक कर कर रखा है। ये देखकर कांस्टेबल स्टेशन से और भी लोगों को बुलाते हैं। सभी लोग जब आकर टोकरी के अंदर देखते हैं तो उनके होश उड़ जाते हैं। टोकरी के अंदर बिना सर की एक लाश होती है। लाश को कई टुकड़ों में काटा गया था। दोनों हाथ और पैरों को काट कर एक साथ बांधकर अपर बॉडी के साथ अच्छे से प्लास्टिक और न्यूज़पेपर से पैक कर कर रखा गया था। लाश के साथ एक लेटर भी मिला था, जिस पर किलर ने लिखा था कि कैसे पुलिस और इस करप्ट सिस्टम की वजह से कि कैसे उस पर झूठा केस लगाकर उसे जेल में बंद करा गया था। लेटर में उसने जुडिशियल सिस्टम को काफी गाली लिखी थी और लिखा था कि पुलिस के इतने करप्ट होने की वजह से वो उसे कभी नहीं पकड़ पाएंगे। एक तरीके से इस लेटर में किलर ने लिखा था, catch me if you can. Body के पार्ट्स को देखकर पता चला कि लाश 30 से 35 साल के किसी सांवले रंग के आदमी की है। सुबह सात बजे कॉल करने के बाद किलर दोबारा नौ बजे पुलिस को कॉल करता है। एसएचओ किलर से पूछते हैं कि वो क्यों जेल के सामने लाश फेंक रहा है, तो इस पर किलर बताता है कि तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन पर काम करने वाले कांस्टेबल बलबीर सिंह मेरे साथ जेल में जागती करते थे। इंस्पेक्टर ने बोला कि तुम रुक जाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। इसके जवाब में किलर ने बोला कि तुम कौन होते हो मुझे चैलेंज करने वाले, ऐसे कई गिफ्ट तुम्हारे लिए और आएंगे, और फोन काट दिया। पुलिस बिना किसी देरी के कॉल्स की लोकेशन को ट्रैक करती है तो पता चलता है कि सुबह सात बजे की कॉल नांगल राया के लोकल टेलीफोन बूथ से करी थी और दूसरी कॉल तिलक नगर के टेलीफोन बूथ से हुई थी। तिलक नगर पहुंचकर पुलिस टेलीफोन संभालने वाले राम बाबू चौरसिया से पूछताछ करती है कि आज सुबह से कितने लोगों ने फोन बूथ का इस्तेमाल करा, तो राम बाबू बताते हैं कि आज सुबह से एक ही आदमी ने फोन का इस्तेमाल किया है। पुलिस राम बाबू चौरसिया से उस आदमी का स्केच बनवाकर बाकी के पुलिस स्टेशन और खबरियों में बांट देती है। पुलिस को लेटर और फोन कॉल से एक बात पक्की हो गई थी कि ये जो किलर है वो बिहार का रहने वाला है, क्योंकि कॉल और लेटर में जो हिंदी लिखी थी उसमें काफी शब्द ऐसे थे जो बिहार में बोले जाते हैं। लेटर में भी जो हिंदी लिखी थी उसमें काफी बिहारी डायलेक्ट का इस्तेमाल किया गया था कि ऐसी ही एक डेड बॉडी 2003 में भी तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन से पहले मिली थी। उस बॉडी का भी सर नहीं था, इसके कारण विक्टिम की आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाई और वो केस बंद हो गया एविडेंस ना होने के कारण। कुछ समय बाद 25 अप्रैल 2007 को एक और डेड बॉडी पहले की तरह तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन से मिलती है, एकदम उसी सेम स्पॉट से। उस बॉडी का भी सर नहीं होता और पहले की तरह ही बाकी के बॉडी पार्ट्स को काटकर एक साथ टाइट से बंद कर रखा था। इस बार टोकरी को रस्सी की मदद से इतना टाइट बंद कर रखा होता है कि पुलिस से वो रस्सी खुल नहीं रही होती है। इसी बीच में भीड़ में से एक आदमी आकर पुलिस की मदद करता है और उन रस्सियों को खोलता है। इस बॉडी के कई पार्ट्स तीस हजारी कोर्ट से भी मिलते हैं, लेकिन इस बार कोई लेटर और कोई फोन कॉल नहीं आती है। 24 दिन बाद 18 मई 2007 को एक और बॉडी तिहाड़ जेल के गेट नंबर तीन के सेम स्पॉट से मिलती है। इसके साथ दो तीन पेज का लेटर भी होता है, जिसमें किलर फिर पुलिस और जुडिशियल सिस्टम को गाली दे रहा होता है। लेटर में यह भी लिखा था कि जब तक किलर साल में सात से आठ मर्डर नहीं करता, तब तक वो शांति से जी नहीं पाता। 20 अक्टूबर 2006 को उसका फोन कॉल आता है और फोन पर वो बताता है कि उसने बॉडी के हाथ में अमित लिखा है और पुलिस बॉडी को अभी तक सही से एग्जामिन भी नहीं कर पाई है। और किलर ने पुलिस को बोला कि वो इस केस की डिटेल्स और लेटर्स मीडिया में दे दें और जल्द ही उन्हें एक और गिफ्ट मिलेगा। अब ये सारी बातें देखकर ऐसा लग रहा था कि किलर को ये सब करने में मजा आ रहा है और ये सब करने से उसको थ्रिल मिलता है। और मीडिया में डिटेल्स भेजने को वो इसलिए कह रहा है कि उसको मीडिया में अपने बारे में सुनकर कि कैसे पुलिस उसको अभी तक नहीं पकड़ पाई, इसमें उसको अपने आप पर गर्व हो रहा है। अब पुलिस के ऊपर इस वक्त मीडिया और पुलिस डिपार्टमेंट से बहुत ही ज्यादा प्रेशर था। दिल्ली पुलिस को तीन दिन का समय मिला था, इसके बाद ये केस स्पेशल ब्रांच के पास जाने वाला था। पुलिस की एक स्पेशल टीम बनाई जाती है और इन्वेस्टिगेशन जोरों शोरों से शुरू होती है। इस वक्त पुलिस को एक टिप मिलती है उनके खबरियों से कि जिस तरीके के व्यक्ति की तलाश में है कि ऐसा ही एक व्यक्ति आजादपुर मंडी में रहने वाले डॉक्टर के पास आता है। उस डॉक्टर से पूछताछ करने के बाद पता चलता है कि डॉक्टर इस किलर को जानता है और इस व्यक्ति का नाम chandrakant jha है। डॉक्टर बताता है कि chandrakant jha और उसका ब्रदर इन लॉ दोनों ही एक दूसरे को जानते थे और एक साथ काम करते थे। और डॉक्टर जानता था कि chandrakant jha के ऊपर क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं कमिटेड मर्डर्स के लिए। तो ऐसे ही एक बार डॉक्टर अपने ब्रदर इन लॉ को मिलने चंद्रकांत के घर गया था। वहां पर उसने देखा कि चंद्रकांत ने उसके ब्रदर इन लॉ के हाथ पैर कुर्सी से बांधकर उसके गले के ऊपर चाकू रखा हुआ था। और डॉक्टर ने बताया कि अगर उस दिन वो वहां नहीं जाता तो चंद्रकांत उसके ब्रदर इन लॉ को मार देता। पुलिस डॉक्टर से चंद्रकांत का एड्रेस पूछती है, लेकिन डॉक्टर के पास उसका एड्रेस नहीं होता। और वो बताता है कि आज उसे चंद्रकांत से चार बजे क्लिनिक पर मिलना था, लेकिन क्योंकि वो पुलिस ऑफिसर्स के साथ उनके ऑफिस में है, इसलिए वो आज उससे नहीं मिल पाएगा। वो डॉक्टर से कहते हैं कि तुम चंद्रकांत को फोन कर कर बोलो कि वो अगले दिन चार बजे तुमसे मिले।
पुलिस अगले दिन भेष बदलकर वहाँ जाती है, लेकिन चंद्रकांत उस दिन डॉक्टर से मिलने नहीं आता। पुलिस डॉक्टर से चंद्रकांत का नंबर लेकर उसे ट्रैक करती हैं तो वो देखते हैं कि चंद्रकांत ने ज़्यादातर कॉल्स अलीपुर से डॉक्टर को करी होती हैं। अगले दिन पुलिस ऑफिसर भेष बदलकर अलीपुर जाते हैं। उनको चंद्रकांत के बारे में ये पता था कि उसके पास एक सब्ज़ी बेचने वाली रेड़ी थी, जिस पर उसने बाइक का इंजन फिट करवा रखा था। कई घंटों तक ढूँढने के बाद उन्हें एक ऐसा ही घर मिलता है जिसके बाहर ऐसी एक रेड़ी रखी हुई होती है। पुलिस उस घर के अंदर जाती है और finally the serial killer Chandrakant Jha को अरेस्ट कर लेती
இவர்தான் serial killer Chandrakant Jha. இரண்டாயிரத்தி ஆறு இரண்டாயிரத்தி ஏழாம் ஆண்டு திகார் ஜெயில் பக்கத்தில் அடுத்தடுத்து தலை வெட்டப்பட்ட சடலங்கள் கண்டெடுக்கப்பட்டதால் மக்கள் மத்தியில் பயம் பரவி.
है। पुलिस चंद्रकांत से पूछताछ करने के लिए उसे पुलिस स्टेशन ले जाती है। अरेस्ट और पूछताछ के दौरान चंद्रकांत बिल्कुल शांत रहता है कि जैसे उसने ये सब मर्डर्स करे ही नहीं। पुलिस के पास चंद्रकांत के खिलाफ कोई ठोस सबूत नहीं होता है। ऑफिसर सुरेंद्र सिंह शुरू से इसी केस के ऊपर काम कर रहे थे। वो चंद्रकांत से पूछते हैं कि तुमने ये सब मर्डर्स क्यों करे? तो चंद्रकांत कहता है कि क्या आपका नाम सुरेंद्र सिंह है? सुरेंद्र सिंह कहते हैं हाँ, पर तुम्हें कैसे पता? तो चंद्रकांत कहता है कि हमने पहले भी फोन पर बात करी है और मैं वही हूँ कि जिसने 25 अप्रैल को आपकी मदद करी थी टोकरी खोलने में। आपने मेरी आवाज़ नहीं पहचानी, पर मैं आपकी आवाज़ अच्छे से जानता हूँ और आपकी आवाज़ को कभी नहीं भूलूँगा। वो ये भी बताता है कि मैं आपको सब कुछ बताऊँगा अगर आप में से कोई मुझे मारे ना। फिर चंद्रकांत अपनी स्टोरी पुलिस को बताना शुरू करता है। चंद्रकांत बिहार के छोटे से गाँव घोसाई का रहने वाला था। उसके पिता राधेकांत झा इरिगेशन डिपार्टमेंट में और मदर चंपा देवी स्कूल में टीचर थी और ये टोटल छह भाई थे। बचपन से ही इनके पेरेंट्स का चंद्रकांत और उनके भाइयों की तरफ कोई इंटरेस्ट नहीं था। इसकी वजह से चंद्रकांत के दिल में अपने पेरेंट्स के खिलाफ बचपन से ही नफरत थी। इसके बाद 1990 में चंद्रकांत गाँव से दिल्ली के आजादपुर मंडी में शिफ्ट हो गया और वहाँ पर एज अ लेबर काम करने लगा। दिल्ली में शुरुआत में चंद्रकांत की लड़ाई वहाँ के एक लोकल गुंडे से होती है, जहाँ पर वो तीन गुंडे चंद्रकांत के पेट पर चाकू मार देते हैं, जिसकी वजह से चंद्रकांत को बहुत ही ज्यादा चोट आती है। ये इंसिडेंट चंद्रकांत को मेंटली बहुत डिस्टर्ब करती है। इस इंसिडेंट के बाद चंद्रकांत जूडो और कराटे सीखता है। इसी समय के दौरान चंद्रकांत का झगड़ा आजादपुर मंडी में यूनियन के लीडर पंडित से होता है, जो कि पुलिस वालों की तरफ से हफ्ता लेता था। लड़ाई में चंद्रकांत ने पंडित के हाथ पर चाकू मार दिया, जिसके बाद पंडित ने पुलिस वालों के साथ मिलकर चंद्रकांत और उसकी बीवी के ऊपर एक झूठी कंप्लेन करी, जिसकी वजह से चंद्रकांत और उसकी बीवी दोनों को जेल में डाल दिया जाता है। जेल में बलबीर सिंह हेड कांस्टेबल चंद्रकांत को बहुत ही परेशान करता है। जेल से निकलने के बाद कहा जाता है कि चंद्रकांत ने उन तीन लोकल गुंडे और पंडित का मर्डर कर दिया, लेकिन ये मर्डर्स कोर्ट में प्रूव नहीं हुए हैं।
चंद्रकांत बताता है कि जेल से निकलने के बाद चंद्रकांत ने अपनी बीवी और उसकी पाँच लड़कियों को अलीपुर में एक मकान खरीदने के बाद वहाँ पर शिफ्ट कर दिया और खुद हैदरपुर रहने चला गया, जहाँ से उसने अगले मर्डर्स किए। जिन तीन मर्डर्स के लिए चंद्रकांत को लाइफ इंप्रिजनमेंट यानी आजीवन कारावास की सजा मिली, वही ये तीन मर्डर्स हैं जिनकी बॉडी तिहाड़ जेल के बाहर मिली। इसमें से पहली बॉडी थी अमित मंडल की, जो कि चंद्रकांत ने पुलिस को बताया कि वो चंद्रकांत के पैसे खर्च करता था और उसके मना करने के बाद भी कि वो चंद्रकांत की लड़की को अपने साथ ले गया। इसकी वजह से चंद्रकांत ने अमित के हाथ पैर बांधकर गला दबाकर उसकी हत्या कर दी और फिर टुकड़े कर कर तिहाड़ जेल के बाहर फेंक दिया। दूसरी बॉडी जो तिहाड़ जेल के बाहर मिली थी, वो थी उपेंद्र की। चंद्रकांत ने उसकी मदद करी थी जब उसे घर की ज़रूरत थी। उसे उसने अपने साथ रहने दिया, लेकिन उसकी गलत हरकतों के कारण चंद्रकांत ने उसका मर्डर कर दिया। चंद्रकांत ने पुलिस को बताया कि वो लोगों को हमेशा दो चांस देता था सुधरने के लिए, और अगर वो नहीं सुधरे तो फिर उनका नाम फ़ाइल से काट देता था। तीसरी बॉडी जो तिहाड़ जेल के सामने मिली थी वो थी दलीप की, जो कि चंद्रकांत के साथ पंद्रह से सोलह दिन से रह रहा था, क्योंकि उसने चंद्रकांत से झूठ बोला, इसलिए चंद्रकांत ने दलीप की भी हत्या कर दी और फिर तिहाड़ जेल के सामने फेंक दिया। पर यह सारी बातें चंद्रकांत ने पुलिस को पुलिस कस्टडी में बताई थी और पुलिस कस्टडी में बताई हुई बातें एज अ एविडेंस कोर्ट में पेश नहीं होती, इसलिए पुलिस को अभी भी ठोस सबूत चाहिए थे। इसके बाद पुलिस ने पो कि तुम इनके सर का क्या करते थे? तो चंद्रकांत ने बताया कि मैं इनका सर यमुना में फेंक देता था कि इनकी आत्मा को शांति मिले। पुलिस चंद्रकांत को कहती है कि वो उन्हें उसी सेम जगह पे ले जाएँ जहाँ से उनके सर वो यमुना में फेंकता था। पुलिस चंद्रकांत के साथ उसी सेम जगह पर जाती है और एक दिन पूरे एरिया को सर्च करने के बाद उन्हें एक इंसानी स्कल मिलता है। फिर पुलिस चंद्रकांत के साथ उसके हैदरपुर वाले घर जाती है, जहाँ से उसने ये सारे हत्याकांड करे थे। पुलिस चंद्रकांत के हैदरपुर वाले घर से तीन खून से लिपटे हुए चाकू लेती है और इन तीन चाकू और खोपड़ी को डीएनए टेस्ट के लिए भेज देती हैं। इन्हीं सबूतों की वजह से रोहिणी कोर्ट फरवरी 2013 में चंद्रकांत को डेथ सेंटेंस सुनाती है। आगे जाके इस डेथ सेंटेंस की सजा को आजीवन कारावास की सजा में बदल दिया जाता है। 2003 में बीड़ू जादव, जो चंद्रकांत के गाँव के ही रहने वाला था, वो दिल्ली में चंद्रकांत के एरिया में ही रहता था। चंद्रकांत ने उसे मंगोलपुरी के नए घर में शिफ्ट करवाने की मदद के लिए कहा। रात को चंद्रकांत ने बीड़ू जादव को खाने पर बुलाया। वहाँ पर बीड़ू जादव ने देखा कि मुरली शाह, जो कि उनके गाँव का ही रहने वाला था, और बाकी के दो लोगों को चंद्रकांत ने हाथ और पैर बांधकर बिठा रखा है। और चंद्रकांत ने बीड़ू जादव को कहा कि तुमने अगर इसके बारे में किसी को बताया तो मैं तुम्हें भी मार दूँगा। बीड़ू जादव ने बोला कि उसको बहुत भूख लगी है।
जैसे ही चंद्रकांत खाने के लिए घर से बाहर निकलता है, बीड़ू यादव ने मुरली शाह और बाकी के दो लोगों के हाथ और पैर की रस्सियाँ खोलकर वो वहाँ से भाग गए। भागते समय मुरली शाह ने चंद्रकांत का वो कैमरा भी उठा लिया, जिससे चंद्रकांत मर्डर करने से पहले लोगों की फ़ोटो खींचता था। आज भी इस कैमरे की फ़ोटो चंद्रकांत के गाँव में लोगों के पास हैं, लेकिन चंद्रकांत के डर के कारण कोई भी उसके खिलाफ गवाही नहीं देता कि अगर वो किसी दिन बाहर आ जाए तो वो उनको भी मार देगा।